हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे एग्जांपल नंबर 2। क्या कह रहा है फर्स्ट पार्ट इसका, if A is a square matrix of order 3, ठीक है, देन, uh, ए डिटरमिनेंट 7 दे रखा, फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस। तो मैंने आपको एक लास्ट Introduction पार्ट में रिमार्क्स में भी बताया था, एडजॉइंट ऑफ ए अगर हमें फाइंड करना है डिटरमिनेंट उसका, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ए का डिटरमिनेंट की पावर एन माइनस वन इसका फॉर्मूला बन सकता है। तो यहाँ पर भी यही करो, यहाँ पर, uh, फर्स्ट केस में आपके पास जो ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स दिया है वो कितना दिया है, 3 दिया है, ठीक है। ए डिटरमिनेंट की वैल्यू क्या है, 7 है, एंड एडजॉइंट ऑफ ए की जो वैल्यू, जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, ए की पावर एन माइनस वन यानी थ्री माइनस वन टू, ये है 7, इसकी वैल्यू कितना हो गया 49। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? बस थोड़े से जो Introduction पार्ट में रिमार्क्स बता रखे हैं ना, जो फॉर्मूलाज बता रखे हैं, छोटे छोटे ट्रिक्स बता रही है, उन्हें आप थोड़ा सा याद रखो, बस क्लियर है। ओके, नेक्स्ट देखो part 2, if A is a square matrix of order 3 and A is this, write the value of this this this. Okay, यहाँ पर भी सेम चीज करनी है आपको। तो सबसे पहले तो देखो इस पूरी वैल्यू में से मैं एडजॉइंट ऑफ ए फाइंड कर लेता हूँ, है ना। एडजॉइंट ऑफ ए क्या बताया, इसकी power n minus one, n is order of matrix. तो गिवन वैल्यू है आपके पास, इसकी वैल्यू तो 9 है और इसकी वैल्यू थ्री माइनस वन यानी 2 है, 9 की पावर 2 यानी कि 81 आ गई, ठीक है। अब ध्यान देना, 2 एडजॉइंट ऑफ ए में से जब हम ये 2 बाहर निकालेंगे तो जितने ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स है उसके साथ मल्टीपल होता है ये, है ना। ये भी मैंने पहले आपको डिस्कशन करा रखा है इसका भी। 2 की पावर 3 मल्टीप्लाई 81 कितना हो गया ये, 8 मल्टीप्लाई 81 कितना हो गया, 8 वन जा कितना हो गया ये 64। अब बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है यहाँ पर? नेक्स्ट देखें, ओके थर्ड पार्ट देखो, if A is a non singular matrix. अब ध्यान देना, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का मतलब होता है नॉट इक्वल्स टू जीरो, सीधी सी बात है, of matrix 3 such that this condition equals 2 to 5, find this value. मैं आपको बता चुका हूं ट्रांसपोज ऑफ ए जो होता है वो एक्चुअल में ए के ही इक्वल होता है। ओके, अब देखो अगर एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू है तो मुझे पता है इसकी वैल्यू क्या निकल कर आएगी, इसकी वैल्यू निकल कर आएगी n minus one, n minus one मतलब थ्री माइनस वन यानी कि इसकी वैल्यू आ गई 2, और इसकी वैल्यू आपको पहले से गिवन है 2 2 5, यहां से स्क्वायर हटाऊंगा रूट लगेगा, क्या निकल कर आएगा प्लस माइनस फिफ्टीन निकल कर आ जाएगा, क्या निकल कर आ जाएगा प्लस माइनस फिफ्टीन। अब मैंने यहाँ पे बता दिया आपको जो ए है डिटर्मिनेंट उसका मतलब क्या होता है, ए का ट्रांसपोज ऑफ डिटर्मिनेंट दोनों वैल्यू इक्वल, इक्वल ही होती है। समझ में आया? तो इसका जो आंसर निकल के आएगा वो 15 पॉजिटिव और नेगेटिव 15, दो आंसर निकल कर आ गए। बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है भाई यहाँ तक? So this is complete example 2 part 3। Next देखो।
फोर्थ वन, ए डिटरमिनेंट दिया है, ठीक है, तो सबसे पहले ए का डिटरमिनेंट निकाल लो। इस वाली वैल्यू को देखो, इस वैल्यू को ब्रेक डाउन कर सकते हैं अपन, ठीक है, कैसे कर सकते हैं इधर देखो, जैसे मैंने बताया आपको यहाँ पर A adjoint of A given है ना, अगर इसको मैं डिफ्रेंशिएट करूं अलग अलग तो ये ए अलग हो जाएगा और एडजॉइंट ऑफ ए अलग हो जाएगा, ठीक है। अभी अपन ने पढ़ रखा है, क्या पढ़ रखा है, एडजॉइंट ऑफ ए जो रहता है उसका मतलब क्या रहता है, ए ही रहता है, है ना। अब इधर देखो, यहां से मैं ए डैश की वैल्यू निकाल सकता हूँ, बिल्कुल निकाल सकते हैं, one three two four, four one जा फोर, थ्री टू जा सिक्स, कितना आ गया माइनस टू। अब आपको क्लियरली दिख रहा होगा ये नॉट इक्वल्स टू जीरो है, मतलब नॉन सिंगुलर है। यहाँ वैल्यू पुट करो आप, माइनस टू और माइनस टू कितना हो जाएगा आपके पास, पॉजिटिव का फोर हो गया, यानी कि आपका जो ए एडजॉइंट ऑफ ए है वो कितना हो गया, पॉजिटिव फोर हो गया। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है फोर्थ पार्ट। नेक्स्ट देखो fifth, for any two into two square matrix of, है ना, इसकी वैल्यू आपके पास ये गिवन है, find the value of this. तो हमें पता है, वी नो, क्या पता है, ए एडजॉइंट ऑफ ए जो वैल्यू दे रखी है आपके पास उसको आप अलग अलग कर सकते हो डिफ्रेंशिएट, है ना। तो कैसे करोगे, इसका मतलब होता है ए डिटर्मिनेंट और आई मैट्रिक्स, है ना, ठीक है। तो इसकी वैल्यू आप देखो क्या वैल्यू दे रखी है मुझे, इसके लिए वैल्यू दे रखी है यहाँ पर एट जीरो जीरो एट और इसके लिए ये और आई, ठीक है। आपको पता है आई का मतलब क्या होता है यहाँ पर, भाई आई जो है आपके पास ऑफ ऑर्डर वन जीरो जीरो वन, ये डिटर्मिनेंट ही तो है आपके, मतलब ये आपके पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही तो है। अगर इस ए को मैं सबसे मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये कुछ ऐसा नहीं बन जाएगा, ठीक है। अब क्लियरली दिख रहा है, इन दोनों कंपेयर करो ना भाई, इसके इक्वल क्या आ गया, एट आ गया ना, बस बात खत्म, सिंपल, ठीक है। तो this is complete example number two, five parts में दे रखा है। और ये जो एक्सप्लेनेशन है, ये सब कुछ जो लास्ट के रिमार्क्स बताए थे मैंने Introduction पार्ट में लास्ट में, उसके ऊपर डिपेंड है टोटली, ओके।